तो इस वक्त की बड़ी खबर अमेटी और राय बरेली से कॉंग्रेस का सस्पेंस हो गया है खत्म चुकि आज नामांकन के आखरी दिन का वक्त था तो कॉंग्रेस ने राय बरेली और अमेटी लोकसवा सीट पर अपने उमीदवारों का एलान आखिर कार कर दिया है और इससे परदा भढ़ गया है अब नजर होगी थोड़ी दे में राहूल गांधी प्रयांका और मलीका अरजुन खड़गे के साथ फुरसत गंज एरपोर्ट पहुंचने वाले हैं जिसके बाद एक रोडशो गया जाएगा और साथी साथ नामांकन भढ़ने की प्रक्रिया जो है वो शुरू की जाएगी क्योंकि आज आगामी चुरण के मतदान के लिए जाने की पांचमें चुरण के मतदान के लिए जो की 20 माई को होने वाला है उसके लिए नामांकन भरने का आजाकरी दिन था तो कॉंग्रेस को ये ये मजबूरी कहे या फिर इतने दिनों से ज इस बार एक नया चरह है जो की है केल शर्मा बाद अगर केल शर्मा की करें तो मूरते पंजाब के रहने वाले हैं ही रह चुके हैं साथी AICC और पंजाब कमीटी के लिए भी काम किया बहतरी संगठन कारेक करता के रूप में उनकी पहचान है और खास तोर पर हम यह माने की जो भरोसा कांधी परिवार ने उन पर जताया और इतने सालों की मेहनत जो केल शर्मा ने पार्टी को मद्बूत करन में कहीं न कहीं लगाई उसका उन्हें ये तोहफा दिया गया या फिर कोई विवश्टा रही कॉंग्रस की इस पूरे सवाल पर मंधन अभी जारी है और खास तोर पर बात की जाए राय बरेली से राहूल गांधी का उतरना क्या यह एक संदेश है कि कहीं ना कहीं